और दोस्तों आपका स्वागत है मेरे Career Plus चैनल में। ये देख लीजिए रेवेन्यू इंस्पेक्टर मतलब क्या राजस्व निरीक्षक व नायब तहसीलदारों की होगी भर्तियां। भर्तियां जो होंगी आपने देखा होगा कि इसमें इसके अंतर्गत जो है जो लेखपाल जो होते हैं वो प्रमोशन लेके जो है वो रेवेन्यू इंस्पेक्टर बनते हैं, मतलब राजस्व निरीक्षक होते हैं। और इसके बाद जो इनकी बड़ी पोस्ट होती है नायब तहसीलदार, ये पीसीएस के थ्रू भी आते हैं, पुलिस जो है ये जो एक तरीके से प्रमोशन के थ्रू भी भरे जाते हैं, ठीक है। तो इसमें राजस्व निरीक्षक को जो है इसमें पदोन्नति का इंतजार है। तो यहाँ पे बताया गया है कि इसमें इसके अंतर्गत जो राजस्व परिषद जो है अगले सौ दिनों में जो है जो राजस्व निरीक्षक के जो रिक्त उनतीस सौ व नायब तहसीलदारों के छः सौ दो पदों को भरने का फैसला लिया गया है। और इसके अंतर्गत जो है इसमें बताया गया है कि इस, इसके अंतर्गत इससे पिछले कई वर्षों से पदोन्नति का इंतजार कर रहे राजस्व श्रम के कर्मियों को जो है राहत मिलने वाली है, ठीक है। तो मतलब क्या है, वही जो है इसके पदों पर अमीनों की भर्ती भी होने वाली है। इसके अंतर्गत जो है अमीनों की दिखाता हूँ मैं आपको, ये देख लीजिए यहाँ पर अमीनों की भर्ती भी होगी बहुत जल्द, ठीक है। तो इसके अंतर्गत जो है आप तैयारी करते रहिएगा, आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। अब बात करते हैं राजकीय इण्टर कालेज में। राजकीय इण्टर कालेज में जो है एलटी ग्रेड के जो है नए पद आने वाले हैं, नए अध्याचन में शामिल नहीं होंगी पुरानी भर्तियां, ये पुरानी भर्तियां शामिल नहीं होंगी। इसके अंतर्गत जो है आपको नई भर्तियां देखने को मिलने वाली। इसमें जो है एलटी ग्रेड मतलब राजकीय इण्टर कालेज के अंतर्गत जो है सरकार ने बोला था शिक्षक की भर्ती करेंगे, प्लस इसके अंदर क्लर्क भर्ती करेंगे। जो क्लर्क जो क्लर्क भर्ती होगी, बाबू भर्ती होगी, वो केवल UPSSSC के थ्रू ही होगी। इसके बाद चपरासी भर्ती सीधी भर्ती होगी सरकार के द्वारा, ठीक है। तो इसके अंतर्गत इसमें बताया गया है कि, कि इसके अंतर्गत जो है कि नए अध्याचन में शामिल नहीं होंगी पुरानी भर्तियां। इसके अंतर्गत जो आपको लोक सेवा आयोग से भर्तियां ये निकाली जाएंगी, सीधी भर्तियां होंगी, ठीक है। बहुत दिनों से अभी जो है राजकीय इण्टर कालेज में भर्तियां अभी नहीं हुई हैं। यूपी टीईटी का रिजल्ट जो है एक बार को फंस भी सकता है, क्योंकि इसमें आठ प्रश्न गलत हैं। अगर आठ प्रश्न के अंक जो है सब सबको अगर समान नहीं मिले तो लड़के कोर्ट जाएंगे। सीधी सीधी सी बात यही है कि आठ प्रश्न गलत हैं और जो है हो सकता है कि आज इसकी जो है संशोधित आंसर की जारी होगी और संशोधित उत्तर कुंजी जो है वो जारी होगा और आज आएगा टीईटी का परिणाम, ठीक है। तो यूपी टेट का जो रिजल्ट है वो आज जारी कर दिया जाएगा। जो है आंसर की जो है वो संशोधित इसमें होगी। इसके बाद सभी को अंक जो है वो आठ अंक मिल जाएंगे समान। अब बात करते हैं यूपी के बच्चे और गुरुजी छुट्टा पशु पकड़वाएंगे। तो मतलब क्या है, इन्होंने जो मैनपुरी के जो सीडीओ हैं इन्होंने जारी कर दिया है कि जो प्राथमिक प्राथमिक विद्यालय के जो शिक्षक हैं और प्लस जो बच्चे हैं वो केवल पशुओं को पकड़ेंगे, क्योंकि मैनपुरी के सीडीओ ने ये जारी कर दिया गया था। अब बात करते हैं इलाहाबाद हाईकोर्ट की। इलाहाबाद हाईकोर्ट में जो है आपने देखा होगा कि इसके अंतर्गत आरओ और एआरओ मतलब समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी करने पर हाईकोर्ट की रोक, इसमें क्या रोक लगा दी गई है। इसमें जो हाईकोर्ट ने उन्होंने बोला है कि अभी इनका जो है कंप्यूटर सहायक की दो हज़ार इक्कीस वाले चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी करने पर रोक लगा दी गई है, अभी इसमें भर्ती नहीं आने वाली है, ठीक है। और इसके इसके अंतर्गत ए आर आर ओ और ए आर ओ की एक भर्ती और आएगी। अभी जब ये पुरानी भर्ती पूरी हो जाएगी उसके बाद ही एक नई भर्ती और आपको देखने को मिलने वाली है।
अब बात करते हैं स्टाफ नर्स, नर्स भर्ती को चुनौती लोक सेवा आयोग से जवाब तलब इसमें मांगा गया है, ठीक है। इसमें जो है राजकीय जो जो चिकित्सालय होते हैं, जो राजकीय हॉस्पिटल हैं, उसके अंतर्गत भर्ती होने वाली है ये। ये देख लीजिए UPSSSC जो है और प्लस इस, इसके अंतर्गत जो दो जिलों में होगी स्टाफ नर्स की भर्ती। इसमें क्या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने स्टाफ नर्स की जो 2017 की तैयारी पूरी कर ली गई है। प्रयागराज और लखनऊ में अड़तीस केंद्रों पर 10 अप्रैल को परीक्षा कराई जाएगी। इसके अंतर्गत क्या स्टाफ नर्स सिस्टर भर्ती में आयोग से जवाब तलब मांगा गया है। जो इस समय जो है वो चिकित्सा विभाग के अंतर्गत बहुत सारी बम्पर भर्तियां आने वाली हैं। देख लीजिए लिखा गया इसके अंतर्गत जो तीन हज़ार पदों पर होगी डिजिटल हो, इसमें डिजिटल तीन हज़ार पदों पर भर्तियां होंगी। इसके अंतर्गत जो है मरीजों का ब्यौरा देखा वो दिखाया गया है। इसके, इसके अंतर्गत जो नए हॉस्पिटल खुले हैं तो इसमें कहने का मतलब क्या है कि इसमें जो है मेडिकल कोर्सेज में जो है पाँच हज़ार सीटें बढ़ेंगी और पाँच हज़ार सीटें बढ़ने के बाद ही जो है प्रगति पर बढ़ता दिखेगा, ठीक है। इसमें क्या हेल्थ जो होते हैं मतलब हेल्थ डिपार्टमेंट में भर्तियां बहुत जल्द आने वाली हैं। अब बात करते हैं इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पदों पर परीक्षा कराएगा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। मतलब कि UPSSSC को आदेश दे दिया गया है कि सौ दिनों के अंतर्गत जो है आपको तेरह हज़ार छः सौ पिचासी पदों पर भर्ती का विज्ञापन प्रकाशित करेगा। इसके अंतर्गत क्या है कि ये जो ये ये सौ दिनों के अंतर्गत वो तेरह हज़ार भर्तियाँ निकालेगा, प्लस इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पदों पर भर्ती कराने की आयोजित होगा, ठीक है। इसमें रिजल्ट भी इनको घोषित करने हैं। प्लस जो है इसको नौ सौ नौ पॉइंट चौहत्तर लाख युवाओं को मिलेगा लैपटॉप और स्मार्टफोन, स्मार्टफोन जो है और इसमें जो टैबलेट मिलने वाला है और और UPSSSC से भर्तियाँ भी बहुत जल्द होने वाली, सौ दिनों का इन्होंने ब्यौरा दिया गया है। UPSSSC के छात्रों ने जो है, जो प्रतियोगी छात्र हैं, इन्होंने जो है उप मुख्यमंत्री माननीय केशव प्रसाद मौर्य जी को जो है ज्ञापन सौंप दिया गया है कि हमारा जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाए। दो हज़ार सोलह वाले बहुत सारे पेंडिंग एग्जाम पड़े हुए हैं। ये देख लीजिए यहाँ पर भी तो बताया गया है। इसमें जो माननीय उप मुख्यमंत्री जी केशव प्रसाद मौर्य जी जो है उत्तर प्रदेश सरकार में कनिष्ठ सहायक भर्ती दो हज़ार सोलह के जो है इन्होंने एग्जाम के लिए अंतिम परिणाम के संबंध में भी जो है बताया गया है। और इसके बाद जो है सात अप्रैल की स्थिति में क्या है, UPSSSC ने जो वन फॉरेस्ट गार्ड वन रक्षक परीक्षा जो होगी, कहने का मतलब क्या फॉरेस्ट गार्ड की इनके ऊपर जो इन्होंने आवेदन कर दिया। इन्होंने कहा कोर्ट में शिकायत करी है कि इसका एग्जाम जो है इसका रिजल्ट भी अभी तक नहीं है, ये भर्ती पूरी नहीं हो पाई है, तो इसलिए जो है इस इन्होंने अप्रैल में अप्रैल की सात अप्रैल की स्थिति है मतलब कल का इन्होंने कोर्ट केस कर दिया है। अब बात करते हैं इसमें सचिवालय सहायक के और योजना सहायक के पदों पर भर्ती आ चुकी है। इसमें आप आवेदन कर दीजिएगा। इसमें जो है आपको एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष और सैंतीस वर्ष अधिकतम सैंतीस वर्ष इनमें एज आपको होनी चाहिए। इसमें क्या है, कर्मचारी चयन आयोग ने जो सचिवालय होते हैं सचिवालय सहायक की जो पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है।
तो आपको क्या, आपको करना क्या है, आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। इसमें आप जो है सचिवालय सहायक के पद इसमें भर सकते हैं और सचिवालय भर्तियां जो हैं सहायक की इसमें असिस्टेंट की होती हैं। इसके अंतर्गत जो विज्ञापन आ चुका है इसमें आप ऑनलाइन कर सकते हैं फार्म। इसमें जो आपको ऑफिशियल वेबसाइट आपको बताई गई है, ठीक है। इसमें आपको परीक्षा होगी, परीक्षा आपको देनी होगी, उसके बाद ही आप, आपका इसका अंतिम सिलेक्शन होगा। इसमें जो है तो मामला इस समय कोर्ट में भी इसमें जो सुनवाई चल रही पच्चीस अप्रैल की तिथि रखी गई है। इसमें कोर्ट के मामले की सुनवाई के लिए तय की गई तिथि पच्चीस अप्रैल। अगर टीईटी का रिजल्ट अगर संशोधित अगर होकर नहीं आता है, कहने मतलब क्या उसकी उत्तर कुंजी है, कहने मतलब उत्तरमाला है, इसके आंसर की अगर संशोधित अगर होकर नहीं आती है तो इसमें विवाद होगा बहुत बड़ा। मैंने आपसे बोला था कि सहायता प्राप्त जो स्कूल होते हैं उसमें शिक्षकों के जो है सात हज़ार दो सौ अड़सठ पदों पर भर्ती प्रक्रिया तेज होने वाली है। इसके अंतर्गत आपको क्लर्क भर्ती प्लस चपरासी भर्ती भी बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है। पहले ये भर्ती होगी, उसके बाद ये आपको बहुत जल्द, क्योंकि आपने देखा होगा कि UPSSSC से सरकार ने खुद ही बोला था कि जो है हम भर्ती जो है पैट के द्वारा ही करेंगे, और जब पैट क्वालिफाइड जिन्होंने कर रखा केवल वही इसके अंतर्गत आवेदन डाल सकते हैं, नहीं तो इसके अंतर्गत भर्ती अगर निकलेगी, अगर क्लर्क की भर्ती अगर आती है इंटर कॉलेज के अंतर्गत, तो जो सीधी सी बात यही है कि उसके अंतर्गत आप आवेदन नहीं कर सकते क्योंकि आपने पैट क्वालिफाइड नहीं कर रखा, इसलिए। अब बात करते हैं बीएड की पढ़ाई फिलहाल पुराने पैटर्न के आधार पर होगी, मतलब क्या पुराने पाठ्यक्रम के आधार पर ही पुरानी पढ़ाई होगी। यदि आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी इन्फॉर्मेशन, कोई भर्ती आपके हाथ से निकल ना जाए, कोई भी सूचना आपके हाथ से आपके हाथ से छूट ना जाए। और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Please subscribe my YouTube channel career plus. Thank you very much.